हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. मैं हूं सुहान। सो दोस्तों, आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा कि आप अपने फेसबुक अकाउंट को परमानेंटली डिलीट कैसे करोगे। सो दोस्तों, बहुत से को पता नहीं है कि कैसे डिलीट करते हैं, ठीक है। मैं आज आप लोगों को बताऊंगा डीएक्टिवेट और डिलीट कैसे करोगे। सो दोस्तों, वीडियो को स्किप मत करना, लास्ट तक देखना। अगर वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर कर देना है एक लाइक। सो दोस्तों, बहुत सारे को प्रॉब्लम होता है जब उसको पता नहीं है कैसे डिलीट करना है, कैसे क्या करना है, इससे वो सिर्फ अपने फेसबुक को लॉग आउट करके रख देता है। लेकिन लॉग आउट करने से कुछ नहीं होता, फेसबुक अकाउंट आपका रह जाता है, ठीक है। आपका फ्रेंड सब देख सकते हैं आपका फेसबुक अकाउंट को। तो आपको डिलीट करना है, फिर आपका अकाउंट कोई भी नहीं देख पाएगा, बिल्कुल फेसबुक से हट जाएगा, ठीक है, परमानेंटली। तो कैसे करोगे और कहाँ पर वो सेटिंग्स से फुल डिटेल्स आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। सो दोस्तों, चलते हैं फ़ोन के स्क्रीन पे, फिर मैं आप लोगों को दिखाता हूँ वो ऑप्शन कहाँ पर है और आपको क्या करना है जिससे आपका फेसबुक अकाउंट परमानेंटली डिलीट हो जाएगा।
सो, दोस्तों मैं आ चुका हूँ मेरे फ़ोन की स्क्रीन पे। तो मैं फेसबुक ओपन कर ले रहा हूँ। ओपन करने के बाद आप क्या करोगे, यहाँ पर जो थ्री लाइन है यहाँ पर आपको ओके करना है। यहाँ पर ओके करने के बाद आपको नीचे जाना है। फिर नीचे सेटिंग्स एंड प्राइवेसी लिखा होगा, यहाँ पर आपको ओके करना है। फिर से एक सेटिंग्स का ऑप्शन आ जाएगा, फिर आपको यहाँ पर ओके करना है। यहाँ पर ओके करने के बाद ऐसा कुछ ओपन हो जाएगा, तो आपको नीचे जाना है, ठीक है। नीचे जाने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आ जाएगा आपका अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल, ठीक है। तो यहाँ पर एक ऑप्शन आ गया, तो इसको आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपके पास ऐसा कुछ ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर जो सेकंड नंबर पे जो ऑप्शन है डीएक्टिवेट का, तो इसको आपको ओके करना है। इसको ओके करने के बाद आपके पास दो ऑप्शन आ जाएगा, एक डीएक्टिवेट अकाउंट और दूसरा है डिलीट अकाउंट। अगर आप आप चाहते हो कि आपका आप अगर अगर आप चाहते हो कि आपका अकाउंट डीएक्टिवेट करना, तो यहाँ पर आप सिंपली डीएक्टिवेट कर सकते हो। अगर आप चाहते हो अपना अकाउंट को डिलीट करने के लिए परमानेंटली, तो यहाँ पर डिलीट का जो ऑप्शन है यहाँ पर ओके करना है आपको। यहाँ पर ओके करने के बाद कंटिन्यू टू अकाउंट डिलीट यहाँ पर आपको ओके करना है, ठीक है। यहाँ पर ओके करने के बाद आपको यहाँ पर बहुत कुछ दिखाएगा, ठीक है, परमानेंटली डिलीट your account, ठीक है। तो यहाँ पर आपका दिखाएगा कि फिर से यहाँ पर फिर से यहाँ पर आपका डिलीट अकाउंट का ऑप्शन आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर डिलीट अकाउंट पे आपको ओके करना है, ठीक है। यहाँ पर ओके करने के बाद आपका जो फेसबुक का पासवर्ड है वो यहाँ पर आपको एंटर करना पड़ेगा। आप जब फेसबुक का पासवर्ड एंटर करोगे यहाँ पर, फिर आपको कंटिन्यू पे ओके करना है। कंटिन्यू पे ओके करने के बाद एक ऑप्शन आ जाएगा, फिर वहाँ पर ओके करना है।
फिर आपका अकाउंट डिलीट हो जाएगा परमानेंटली, ठीक है। तो मैं यहाँ पर मेरा अकाउंट डिलीट नहीं करना चाहता हूँ, तो इसलिए मैं यहाँ पर मेरा पासवर्ड नहीं दे रहा हूँ, मुझे नहीं करना है डिलीट। इसलिए अगर आप चाहते हो कि अपना अकाउंट डिलीट करना तो यहाँ पर आप डिलीट कर सकते हो, ठीक है। तो ऐसे आप आपका अकाउंट डिलीट कर सकते हो, बहुत ही सिंपल है दोस्तों। अगर आप डीएक्टिवेट करना चाहते हो डीएक्टिवेट भी ऐसे कर सकते हो, और अगर आप परमानेंटली डिलीट करना चाहते हो तो आप ऐसे भी परमानेंटली अपना फेसबुक अकाउंट को डिलीट कर सकते हो।
सो, दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर कर देना एक लाइक और चैनल को कर देना सब्सक्राइब और साइड में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर देना। Thank you for watching my video.